AIPPA यानी All India Progressive Politics Association, यह एक ऐसा मंच है जहां हम बात करते हैं प्रगतिशील राजनीति की, जहां सोशल इशू और सोशल डेवलपमेंट की बात की जाती है। मेरे साथ इस समय महोबा भारतीय जनता पार्टी की जिला मंत्री दीपाली तिवारी जी मौजूद हैं। आइए उनसे बात करेंगे आज की राजनीति के बारे में। दीपाली जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत
अ, धन्यवाद भैया।
है। देश की राजनीति का जो प्रचलन में है, जो तरीका है वो प्रचलन में, उससे आप कितना संतुष्ट हैं और संतुष्ट क्यों नहीं हैं?
जी।
क्या ऐसा तरीका है जो आपको पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है?
नहीं, इस समय जो राजनीतिक क्षेत्र अपना चल रहा है, उससे काफ़ी हम लोग संतुष्ट हैं। थोड़ा बदलाव की ज़रूरत है, समय आने पे अगर अपनी सरकार बनती है, तो यह निश्चित है कि बदलाव आएगा। और जब हम किसी चीज़ की शुरुआत करते हैं, तो थोड़ी तो कठिनाइयाँ आती ही हैं। तो हमें सर अपनी सरकार पे पूरा भरोसा है, विश्वास है कि आगे भी वो इसी तरह अच्छे-अच्छे कार्य करते रहेंगे।
हर राजनीतिक दल जो है वो है, जितने भी पार्टियां हैं सभी अपने आप को लोकतांत्रिक कहती हैं, लेकिन ज़्यादातर पार्टियां कहा जाए तो लोकतांत्रिक नहीं होती हैं, सब अपनी मनमर्जी चलाते हैं। राष्ट्रीय नेता जो होता है वो अपनी मनमर्जी चलाता है। क्या लगता है कि पार्टियां लोकतांत्रिक तरीके से काम करती हैं?
हाँ, बिल्कुल अ, लोकतांत्रिक तरीके से पार्टियाँ काम करती हैं। अब कुछ ऊपर-नीचे होता है तो वो हम लोग तो बहुत अच्छे से नहीं जान पाते हैं। जो बैठते हैं उनको पता होता है कि किस हिसाब से काम करना है और किस हिसाब से नहीं। और जो पार्टियाँ लोकतांत्रिक नहीं होती हैं तो उसका परिणाम तो जनता जानती ही है।
क्या लग रहा है, जैसे uttar pradesh चुनाव आ रहा है, आगामी विधानसभा चुनाव है, ऐसे में क्या लगता है कि कितनी पार्टियां जो हैं अभी क्षेत्रीय पार्टियां हैं, बड़ी पार्टियां हैं, उनमें कितना लोकतंत्र जो है वो दिखकर सामने आ रहा है?
अब ऐसा तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन जो पार्टियाँ लोकतांत्रिक हैं, वो जनता को समझ में आ रहा है। जनता उसको समझेगी, सोचेगी, विचार करेगी, फिर अपने अनुसार लाएँगे सरकार हम लोग, देखते हैं बाकी।
2022 विधानसभा चुनाव कुछ ही महीनों बाद होना है, ऐसे में क्या लगता है कि स्थानीय मुद्दों पर चुनाव लड़ा जाएगा या फिर राष्ट्रीय मुद्दे हावी रहेंगे?
नहीं, अब तो समय बताएगा कि राष्ट्रीय मुद्दों पे चुनाव लड़ा जा रहा है कि स्थानीय मुद्दों पे। वैसे अ, कोशिश तो ये होनी चाहिए कि अपने स्थानीय मुद्दों पे चुनाव लड़ा जाए।
ज़्यादातर क्या होता है कि जब जैसे ही चुनाव नज़दीक आता है तो राजनीतिक पार्टियां जो होती हैं तो या तो राष्ट्रीय मुद्दे उठा लेती हैं या राजनीतिक पार्टियों का क्या होता है कि जातिगत मुद्दे उठा लेती हैं, धार्मिक मुद्दे उठा लेती हैं। तो ज़्यादातर होता है जो स्थानीय मूल मुद्दे होते हैं उनको दरकिनार करके जातिगत और धार्मिक मुद्दों पर चुनाव लड़ा जाता है। इस पर क्या कहेंगे?
अ, ऐसा कुछ नहीं है। अ, जनता अब समझदार हो गई है। जनता राजनीतिक और धार्मिक मुद्दों पे अब नहीं वोट देती है। अब वो अप अपने विकास को देखते हुए वोट करती है।
शिक्षा, स्वास्थ्य और जीवन के सर्वांगीण विकास के दूसरे मुद्दे हैं, इनको कब राजनीति में शामिल किया जाएगा? कब लोगों को इन मुद्दों पर चुनाव लड़ा जाएगा? लोग जो इन इन, इन मुद्दों पे वोट देंगे, क्या लगता है आपको?
अ, देखिए, जो अपनी आज सरकार है वो शिक्षा ध और जो भी है, जैसा भी है, सब पे ध्यान दे रही है। बच्चे काफ़ी विकसित हो रहे हैं, गरीब बच्चों को काफ़ी उससे सहारा भी मिल रहा है। तो अपनी सरकार इस समय तो हर मुद्दों पे ध्यान दे के काम कर रही है।
असंतुष्ट होकर वोट देना और संतुष्ट होकर वोट देना, सपने पूरे हों, अगर सपने ना हों तो फिर किस नज़रिए से देखते हैं?
अब जैसे सपने पूरे नहीं होते हैं तो जनता उसका परिणाम अपन को खुद देती है। अगर सपने पूरे हो जाते हैं तो फिर उसका भी परिणाम सामने आता है। तो हम तो जनता पे सब कुछ छोड़ते हैं।
कहने का मतलब यह है कि अगर हमने सपने लोगों के पूरे किए तो जनता हमें दोबारा रिपीट करेगी, अगर नहीं किए तो जनता फिर, फिर दूसरे को मौका देगी।
बिल्कुल। बिल्कुल। तो नहीं बिल्कुल। बिल्कुल।
ये जिस तरीके से युवा जो है राजनीति में आ रहे हैं, तो युवाओं को नेतृत्व देना कहाँ तक सही है? क्या युवाओं को राजनीति में आ, आगे आना चाहिए?
बिल्कुल, क्योंकि देखिए युवा जो जिस जोश से काम करते हैं शायद और लोग नहीं कर पाते। हमें दोनों का सामंजस्य बिठा के काम आगे करना चाहिए। युवाओं को भी आगे करना चाहिए और पहले जो हैं वो उनको भी आगे करना चाहिए।
बात आरक्षण की की जाए, धार्मिक मुद्दों की की जाए, क्या लगता है चुनाव में ये मुद्दे आने जरूरी हैं और आने चाहिए तो क्यों फिर आने चाहिए? क्या इनके बिना चुनाव नहीं लड़ा जा सकता?
नहीं, लड़ा जा सकता है। आरक्षण और जो आप कह रहे हो वो दोनों चीज़ें एक अलग विषय हैं और चुनावी मुद्दे इस पे नहीं चलते हैं कि हम आरक्षण को लेके चुनाव लड़ें या अन्य चीज़ों को चुनाव लड़ें। चुनाव तो एक साफ-सुथरा प्रकरण होता है, उस पे हम चुनाव लड़ें, ना कि आरक्षण को लेके। आरक्षण अपनी जगह सही है, वो सरकार का काम है और कोर्ट का काम है, तो चुनाव का काम नहीं है उसमें।
सामाजिक या राजनीतिक परिवेश को प्रगतिशील दिशा में आगे बढ़ाने के लिए हमारा जो AIPPA चैनल है ये काम कर रहा है, इसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं। आप इसके बारे में क्या कहेंगे?
नहीं, बहुत अच्छा है, ये कार्य बहुत अच्छा है। हम लोगों को भी अवसर मिलता है अपनी बात कहने का और आप लोगों का सहयोग मिलने का।
इसका हमारा अभियान आगे बढ़ाने के लिए AIPPA को क्या सुझाव हैं आपके, क्या मार्गदर्शन कुछ हो तो बताइए।
भाई हमारा तो यही सुझाव है कि हम महिलाओं को जागरूक करें। अभी अपनी महिलाएँ क्षेत्र में बहुत पीछे हैं और महिलाओं को आगे अगर हम बढ़ाते हैं तो काफ़ी पुरुषों को भी सहयोग मिलेगा और क्षेत्र में जो भी जैसा भी हो आपको क्षेत्र में जाके हम नेताओं से ज़्यादा क्षेत्र में आप लोगों को कार्य करना चाहिए।
जिस तरीके से आप इससे पहले जिला संयोजिका रही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की, आप लगातार महिलाओं के बीच में जाके महिलाओं को जागरूक करती रही, किस तरीके से संदेश देना चाहेंगी महिलाओं को अब?
अब महिलाओं को हमारा यही संदेश है, किसी भी मुद्दे को गलत रूप से ना पेश करें। जो हो रहा है, हकीकत में जो होता है, उसको करें। क्योंकि अ, कुछ लोग हैं जिस जो इन सब चीज़ों का गलत उपयोग भी कर रहे हैं। तो उनसे मेरा हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि गलत उपयोग ना करें। सरकार हमारा अगर सहयोग कर रही है तो हमें भी संपूर्ण रूप से सरकार का सहयोग करना चाहिए।
बिल्कुल, सरकार का हमें भी सहयोग करना चाहिए। ये थी दीपाली तिवारी जी, जिन्होंने खुलकर हर मुद्दे पर हमसे बात की। और अगर आपको हमारी खबरें और चैनल पसंद आ रहा है तो कृपया कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल का आइकन बेल आइकन दबाना ना भूलें। वहीद अहमद, महोबा।